वेलकम तू माइल्स्टोन उनलाइं स्टडी आम प्रोफैसर लाप सेंग एंड वी गना गेव यू बेस्ट आइस रीडिंग सीरीज स्पेशली इन पंजाबी बच्चे इस चैनल दे उपर असी थानू 500 नी अनलिम्टड रीडिंग सॉल्व करके दे मांगे चाहे हो तो अधी चाहे ऋपान्न इसम त्रीडिंग पातागी का इच्ब्लास और गृवर और तॉम अज़े इन पेवड़ा रीडिंग स्था र्यां के भी आसे मृत नगजम हो करतें नाइस तूम होगू की फर्क नोब में निर रीडिंग जो कोई ऑखे नी थे थेंक्यू सो मच तौड़ा तुसी साथे चैनल नू थाड़े इंसिट्यूट नू पंजाब नूबर वान रीडिंग स्पेशलाइज इंसिट्यूट बनाया थेंक्यू सो मच एंजॉय यूरीडिंग वेल्कम तु माइल्स्टोन ऑनलाइन स्टडी माइनेम इस सिम्रन ते आज यह थें कीटियां आइं इस चीज बारे बाता लग वापनों इस पैसेश देशे एकु करते हैं ताइक्श है इस फ्रस्ट है की आपनी समरी आप विद्नों मोर दन स्वरी अपन्झे विदन और वक्राइश लें अपने अप्शंट ऑपने लिका सम्ट्री कंप्री करनी आ के लेकिन है कि अपने MCQ उस्ते थर्ड है कि अपने टूफ वर्क से नॉट गिवन ठीक ही पहलना आपको क्वेशिंस पढ़ लेन्या सारे फिर्स्ते समरी है स्टाट करने पढ़ना एक्वेस्टिन अराइजन फ्रॉम कैप्टन कोक्स कि एक दरहां दापना की वर्ड जित अपनों एमिल गया आपां ओथे एंसर लगातांगे बिगें टो प्रोवाइड वैल्यूएबल इंफोर्मेशन अबाउट देश मतब जिड़ा ए आर्कलोजिंग फाइंडिंग सीगिया ओ कादे बारे वैल्यूएबल इंफोर्मेशन आप केडी चीज़ कि थे प्रेजन सी कि दे विच प्रेजन सी ओधन पांग वस अंकवर्ड लेटर अन विर्यूसर्चेस अंटस्ट्स है विन दन तो सटी देशन पीपल लपिता अन देर डैश हो कुट दे मैनेगे तो स्प्रेद देंसर्ग सो फार ओवर वास्ट ओस उसल पहाप्स दे कुट टेक अवेल एड्वांटेच अफ दे ट्रेड विन बट दे इस नो डैश ओफ एट फून एथिक अपां ट्रेड विंट कर सकते हैं अपना हाइलाइट हाना वी ए अपने एक तरह ने कीवर्ड आगे ताह ए आप अपा पता लागया विए उन्ना ने की र अपनाई कोई ऑप्शन लगूगा थर्ड देख लो थर्टी थर्ड आइसोटोप अनलेसेज फ्रॉम लेपिटा एवी अपनाई कीवर्ड हो गया जिस्थे ए होया ओस पैराग्राफ चापना अंसर लगूगा थर्टी फोर देख लो अकाउडिंग टू पैराग्राफ एफ पैराग्राफ एफ अपना अपनी लोकेशन मिल गया अपनों पैराग्राफ एफ एफ टी पैरग्राफ एफ चापा की फाइंड करने इस वी लेपिटा दे आफ्स्प्रिंग सी जड़े ओप की सी गे ये देखना अपने थी फिफ सेखो वांनस आउट एक्सप्लोरिंग सी अ आ अपना ये वांनके जाद हो एक को बाट इक स्कोरत टत है जानदी सी या सेड़र्स की कर देखिए टीक है थी तुफोल्स नॉट गिवन देखोन, 36th question दे लेपिटा कुट दा, कुट कैनू इन दे प्रिवेलिंग विंड दे लेपिटा कैनू कर साकदे सी प्रिवेलिंग विंड दे वेच ठीके जी ये अपने कीवर्ड हो कि ये अपने सारे दे सारे मिल गिया अपने टुरू है, ये एक भी गाने क्टारिक्ट हो गया ता फाल्स है ये एक भी मेसिंग हो गया था not given, 27th देखून दे खोन, इस दिफिकल टो दे लिगाए तो फाइ वेल सारे मिल आपने कीवर्ड हो कि ये धर दे एड़ दे खो रीजन वाई दे लैपिटा स्टॉब्ड के नुइंग फार्दर इस तेल अन्नोन भी यो हजे भी अन्नोन है एस दा रीजन किसे नो नहीं पता एस दा मतलब एह है तर्टिनाइइध कोशन देखो दा मेज्वारिटी ओफ लापिटा ड्वाल दोन फीजी मतलब जादा तर जड़े लापिटा दी लोग सीगे ओ किते रहन दे थी फिजी ते रहन दे थी ठीके जी फट्य देखो द नविगेटर्स कोट टेक एडवांटेज मतलब जड़े नवि किसे एक कोशन दा अंसर लगाना ना उन स्टार्ट करने परग्राफ पढ़ना पैसेज पढ़ना पैसेज पढ़ना तरी एपरग्राफ देखो Much of the thrill of the venturing to the far side of the world rests on the romance of the difference so one feels certain sympathy for Captain James Cook on the day in 1778 that he discovered Hawaii Then on his third expedition to the Pacific the British navigator had explored scores of islands across the breadth of the sea from lush New Zealand to the lonely wastes of Easter Island This latest voyage had taken him thousands of miles north from the society islands to an archipelago so remote that even the old correlations back on Tahiti knew nothing about it Imagine Cook's surprise then when the natives of Hawaii came paddling out in their canos and greeted him in the familiar tongue Once he had heard on virtually every moat of the inhabited land he had visited marveling at the ubiquity of the specific language and culture He later wondered in his journal how shall we account for this nation spreading itself so far over this vast region We have read on the topic of the experiment If we take the name of the happening to a एस परगला अपना आश्वार आशा नहीं लगो है एस परग्रार ना अपना आश्र नहीं लगों के परग्राफ के तेवी अपना एक रिट अपना और टीवर्ट हीओ अगडी है अगो and how could a Neolithic people with simple canoes and no navigation gear manage to find let alone colonize hundreds of far-punched island specks scattered across an ocean that spans nearly a third of the globe. Hunters have been slow in coming but now a startling archaeological find. Archaeological find अपना प्याना होते, keyword एक तो लग जुगा, on the island of Ifate, Ifate भी अपना keyword प्याता, एक तो एह लग जुगा, ठीका जी, और एह तो अग्या अपना answer है, in the Pacific nation of Venuatu has revealed and ancient seafaring people, की reveal कीता है, reveal तो की लग जुगा, अपना keyword, reveal तो लग जुगा, अपना keyword जी, provide ठीके जी, valuable information, कादे बारे information provide कर दी है, revealed and ancient has revealed an ancient seafaring people, the distant ancestors of today's pollinations, taking their first steps into unknown, मतलब कादे बारे information देती है, ancient seafaring people बारे, ठीके जी, ancient seafaring people बारे, ठीके जी, ancient seafaring people बारे अपनों information देती है, ठीके जी, ताप अपनों बता लागे, की दे बारे information प्रवाइड ही थी, ancient seafaring people बारे, उन अपना options जो देखांगे, केड़ा लग सकता है, बोन्स, को लीडर, descendants, international team, inquiring minds, proof, ancestors, early seafarers, हाँ जी, तापना 27 दा अंसर आउगवा जी, early seafarers, early तो अपना की लग जो है, ancient seafarers हो थे given ही है, ताप कादे बारे information देती है, आपनों, H option आजुगा अपना अंसर, early seafarers, ठीके जी, 27 दा अंसर आगए, अपना H, अगे देखो, on excavating site, a dash containing a dash of lapida was uncovered, मतलब केडी चीज दे विच लैपिटा दी, केडी चीज ही, अपना ओ दसने, बी परग्राफ ही देखो, the discoveries there have also opened a window into the shadowy world of those early voyagers, सी परग्राफ देखो, what we have is a first or second generation site, site केडी होगी ते, excavation site, containing the graves, मतलब site की contain कर दी सी, graves contain कर दी सी, ठीके जी, ता की contain कर दी सी site, graves, रही ठीके आजुगा, on the excavating site, a dash containing dash, मतलब excavating site, ते केडी चीज सी गी, एदा अंसर आप जुगा अपना जी, L option, a grave containing dash होना, पदा सी ने, grave की contain कर दा सी, ग्रेव दे विच केडी चीज होन दी थी, पर दे अंगे, graves of some of the pacific's first explorers, से स्प्रिक्स, professor of archaeology at the Australian National University and the co-leader of an international tree team excavating the site, it came to light only by luck, a backhoe operator digging up topsoil in the grounds of a derelict coconut plantation, scrapped open a grave, मतलब ग्रेव नू खोद दया, the first of dozens in a burial ground some 3,000 years ago, it is the oldest cemetery ever found in the pacific islands and it harbors, harbors तो की लग जुआ, contains, harbors दा मतलब कीया जी थे, contains, harbors दा सिनानियों है, contains, the bones, मतलब जीटे ग्रेव सी, ओ की contain कर दे सी, की harbors कर दे सी के, the bones of the ancient people, archaeologists called the lapida, मतलब जीडे लोग का नू लैपिटा क्या जान्दा सी, उनना ये bones हुन दिया सी, graves दे विच, ठीक है जी, ता अपना answer की आ जुगा, a grave containing bones of lapida, ता अपना a option answer आ जुगा है था, 29th answer is a of lapida was uncovered, अग्ये देखो, later on various researches and tests have been done to study the ancient people lapida and their dash, मतलब lapida, ते किनना नू ancient people ले जडे lapida ते कौन, मतलब कौन ने ancient people अपना उनना बारे जसना भी, केडे केडे ancient people बारे study कीते गी, ये research कीते गी, ठीक है जी, धी पराग्राफ देखों, there were daring blue water adventures who oved the sea not just as explorers but also as pioneers, bringing along everything they would need to build new lives. Dear families and livestock, tarot seedlings and stone tools, within the span of a few centuries, the lapida stretched the boundaries of their world from the jungle-clad volcanoes of Papua New Gwena to the loneliest coral outliers of Tonga at least 2,000 miles eastward in the Pacific, along the way they explored millions of square miles unknown sea, discovering and colonizing scores of tropical islands never before seen by human eyes, Venuatu, New Caledonia, Fiji, Sabuwa. It was their descendants centuries later who become the great colonization navigators we all tend to think of the Tahitians and Hawaiians, the New Zealand moeri and curious people who erected those statues on, मतलब किया जी एथो तक ता अपना लैपिटा पीपल दीगा लोगी ते एस तो गी किया है, उनना जी descendants जड़ी स्टडी होई सी उनना बारे का लोगी, ठीके जी ता लैपिटा ते किनना बारे स्टडी किती गई है, descendants बारे, ता अपना आंसर किया जुआ जी descendants, 30th answer is descendants, ठीके जी, next देखो, how could they manage to spread themselves so far over the vast ocean, all that is certain is that they were good at canoeing and perhaps they could take well advantage of the trade wind, मन्दब ओ trade wind दी बहुत वदिया, advantage लाया सक्डे सी, but there is no dash of it, मन्दब इस चीज़ दा कोई भी की नी हैगा, की नी है की इस चीज़ दी but it was the Lapita who laid the foundation, who bequeathed to the islands, the language, customs and cultures that their more famous descendants carried around the Pacific, अगगी देखो while the Lapita left a glorious legacy they also left precious few clues about themselves, a particularly intriguing clue comes from the chemical test, होने थे chemical test दीगा लागी न, अपना समरी दा जड़ा लास्ट अप्शन है, ओ एथो नी लगूगा, की तो होर लगूगा दी एथे पर ने chemical test दीगाल आगी हाना, तो आवला question अपना इथो लग सकता है, question पड़ो, the chemical tests indicate that, मतलब जड़ा chemical test ने हो की indicate कार दे है clue comes from chemical tests on the teeth of several skeletons, then as now the food and water you consume as a child deposits oxygen, carbon, strontium and other elements in your still forming adult teeth मतलब की अभी जित्धे तुसी रहने हो ना, जित्धे आपा रहने है, ओ थो ना जिड़ा food है, ओ आपा खामांगे, ओ दे विचे जड़े elements ने, ओ आपने teeth दे विचे form हो जाणगे, teeth दे विचे store हो जाणगे ठीके जी, the isotope signatures of these elements, मतलब जिड़े एं elements ने, जिड़े store होए ने, ओना ते जिड़े isotope signatures ने, varies subtly from place to place ओ वेरी कर दे ने, place to place, मतलब एक जगाते अलाग होणगे, एक जगाते अलाग होणगे So that if you grow up in say buffalo in New York, then spend your entire life in California, tests on the isotopes in your teeth will always reveal your eastern roots मतलब जे for example उसी buffalo दे विच ग्रोग होए होगे, California दे विच या adult life spend करो अपनी, जिड़े थोटे टीथ ने, ओ आईसोटोप, जिड़े chemical test ने, ओ रिवील कर सकते ने, जिड़े लोकेशन दिनू ठीके जी, इतना एथो लग जुगा, एथो तक, अग्गे आईसोटोप analysis दी गाल होगी, एथो अपना अगलांसर लगूगा अप्शन पड़ो एकवार, A, the elements in one's teeth varied from childhood to adulthood, नहीं, भी element vary कर देया के नहीं childhood to adulthood, A भी नहीं हो दा, B, the isotope signatures of the elements remain the same in different phrases, ओ वेरी कर देने, आपानु ए क्या यासी भी वेरी कर देने, ता सेम ता रहन गी नहीं, भी option भी अपना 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 हो गया, the result of the study is not fascinating ओना दे, study दे, जेड़े result सी, ओ, interesting सी, ये नई सी, ए चीज दी भी किते कालनी हुई, the option देखो, these chemicals can't conceal once erode, origin, conceal दा मतलब हुन दे हाइड, conceal meaning क्यों हुन दा है, hide, ता जेडे chemicals ने, ओ, एक अपने origin हो हाइड नहीं कर सकते, ओ दुखा देंगे भी बंदा कित्थों originate होय, कित location है बंदे, खीके जी, ता एधा answer आजुगा अपना D option, ओके, next अपना isotope analysis ने सी न, line जेड़ी आपा paragraph पढ़ रही सी, देखो, the isotope analysis from the lapida, बदब ओ, की कहना चाहरे हा, isotope analysis की signify कर रहे है, अगे पढ़ देया, isotope analysis indicates that several of the lapida buried on if at it, did not spend their childhoods here, but came from somewhere else, and while isotopes can't pinpoint their precise island of origin, this much is clear, at some point in their life, these people left the villages of their birth and made a voyage by sea-going canoe, never to return, DNA teased from these ancient bones may also help answer one of the most public questions in the Pacific Anthropology, did all pacific islanders spring from one source or another or many, मतलब ए जीड़ी कोशिन न, ए आंसर, मतलब आइसोडोप आनलीस करके ए आंसर कर संदी, सpriकरे के एक टेकि के एग ए रहीं, केके ए ठाशूच और ए ट गॉपकॉस्ट और ए, स्टीका कटेकोशन के ए। रीडि, closest descendants वर मतलब एनना दा भी आपा पता लगा साक्डे सी किन्ना ना आल आइसोटोग अनलिसिस दे हेल्प नाल एदा आंचर केड़ा हुगा दी एदा आंचर आउगा अपना सी ओप्षिन सी ओप्षिन अपना आंचर आ जुगा दा वियो हेल्प कार दे सी रिसेर्च नू आइलेंडर्स बारी डिफ्रेंट कोश्चन्स ये आंचर फाइंड आउट करने लिए ठीके जी तांकर के अपना थर्टी थर्ड दा आंचर आ हैं सी आपा पैराग्राफ ची भी सेम चीजी अपना पढ़ना पढ़ना स्टाट कर दिया दियर इस वन स्रेवन कोश्चन फर विच आर्के लोजी है ये तो प्रोवाइड अन्सर्स हाव दिदे लेपिटा अकंपलिश्च दे एंचेंट एक्विलेंट अफ मून लेंडिंग मैनी ताइंज ओवर नोवन हैस फाउंड वन अफ पर अगर तो अपना कोई अंसर लग सकता है nor do the oral histories and traditions of the later pollinations offer any insights all we can say for certain is that lapita had canoes that were capable of ocean voyages and they had the ability to sail them says jove erwin a professor of archaeology at the university of Auckland and an avid yorksman those sailing skills he says were developed and passed down over thousands of years by earlier mariner's who worked their way through the archipelagos of the western pacific making short crossing to islands within sight of each other the real adventure didn't begin however until their lapida descendants descendants कौन होगा है lapida दे जड़े बच्ची होगा ओफ्स्प्रिंग्स दी जगह है थे descendants use हुए है ठीक है जी अगे बढ़ देया ताह इत्थ हो होगी कि तो अपना अंसर लगूगा नियर्ट दे अन्ड अफ दे सोलोमों चेंड वर्ड दे एज अफ दे वर्ल्ड एज अफ दे एज दा को सेल कर सक्दे सी सब्सक्राइब दे नियर्स लैंड फॉल्ड दे सेंटा क्रूज आइलंड इस अल्मों तू थर्टी माइल्स अवे और फॉर्टी माइल्स अवे जड़ जर्नी कर दे सी ते डेट सो माय दूर करना तो बाद उनन कुछ नहीं दिखता सी ओ अपनी साइट गवाल है थी एनी द दूर तक कर दे सी मतलब लैंड दी साइट खतम हो जांदी सी एनी दूर तक को सेल कर दे सी ठीके जी अपना अंसर एदे एधगिर्दी लगूगा एदा अंसर अपना किया होगा पाओ देख देयां अपना 34 दा अंसरा होगा जी के अप्शन वर कैपिबल ओफ वाइज्जाइश इस नात असेसिबल टू भी मतलब जेड़े वाइजिस जेडियर जर्नीज ओ एवे धियर जर्नीज करण दे कैपिबल सी काबिलियत राक्त दे सी जिन्दा विच की लैंड अकस्यसिबल नीसी व्यू करन चबाद जी रैंड देखधी भी इसी एनी दूर तको वाइज कर सक्देशी सेल कर सक्देश ठीके जी तपना 34 दा अंसर लाग गया थे हुन रहागे अपना 35 जी परेग्राप देखोंग ते लेपिता थर्स्ट इन्टो पैसिफिक वाज इस्ट वर्ड अगेंस्ट थे रेग्रेवेंट्स आर्विन नोट्स दोज नैगिं हैट विंड्स आग्यूज में थी तो देर सक्देश दोज नागिंग की हैड्विन्स के डिया ने प्रिवेलिंग द्रेविन्स लिज्ट यह थी ता केड़ा कोश्चन से अपा ओदे घुदिया है थाटी फिफ्ट ता नी शीगा थी थाटी सेख्थ कोश्चन देखो दे लैपिटा कोड क्या नू इन दे प्रिवेलिंग वेंड मतलब प्रिवेलिंग वेंड दे विच लैपिटा जेड़े ओक यानू कर सकडे सिगे अगैस्टी का नoffer 갖고 विच्ट अंडियोड आन्यगory विच्ट रेन्दे रेन्दे रेट्ष के यह नियुन के अद्षुटर रेन्दete रेंदे रेट्रेट्रेइवंच सविक्सक्राक टापनी सायध की ऊफड़्च होले है अपनी the unknown and reconnoiter secure in the knowledge that if they didn't find anything they could turn about and catch a swift ride home on the trade winds it's what made the whole thing work once out there once out there अप्पानू इत्तो पता लागया ए भी अपना एक कीवर्ड है ठीक है जी once out there skilled seafarers would detect abundant leads leads मतलब क्यूज या hints clues hints रणा वो देकार क्या अपनू leads मिल सकता है to follow to land मतलब to follow to land मतलब वापिस land दे only वापिस कार only ओडिफरेंट leads नूँ follow कर दे सी जदो वो एक बार sail करन जाबड़ दे सी केड़ा अंसर लगोगा 35th answer देखो 35th question once out exploring the sea the sailors exploring the sea sailors की कर दे सी ता एदा अंसर किया हुगा एदा आंसर आउगा जी बी ऑप्षिन अपना 35th answer जी बी ऑप्षिन कोड रिटान होम विद वेरियस क्लूज मतलब होम तो की लग जुगा लैंड मतलब हो लैंड थे वापिस हों दे सी की फॉलो करके क्लूज नूँ फॉलो करके यहां लीड्स नूँ फॉलो करके ठीके जी तब ना 35th हो गया 36th हो गया अपने राएगे सारे ट्रू फॉल्स ते एक अपना समरी आला कोशन रह गया थी ठीके जी अगे देखो जिते करसर हो थो स्टाट करते पड़ना आल इस प्रीश पोज वन असेंशल डिटेल सेज एथोल अंडर्सन प्रफेसर अफ प्री हिस्ट्री द ऑस्ट्री नेशनल युनिवस्ट्री एं लाइक एर्विन अकीन याद्समें ने लापिटा हैद मास्टर्ड अध्वांस टू दविन्ड मतलब जड़ी लापिटा ने ओनना कोल एक एडवांस्ट आर्ट सीगी का दी विन्ड देविच टाग करन दी ठीक है एंड देर इस नो प्रूफ देट डू एनी सच तिंग मतलब एचीज नो प्रूफ करन दा ओनना कोल कोई भी प्रूफ नहीं सीगा ठीक है अपना एक समरी लगूगी लास्ट रहा गया जिड़ा ओल दाट इस सर्टेन इस दाट देवर गूड एट के लिए तो लाग जुगा भी ओक के लिए विच गूड सी ओ ट्रेड विंड सी टैकल कर सकते सी ठीक है अगे लिए पहाप्स देक टेक वेल अड्वांटेज ऑफ द अधिवर्स या एफ प्रूफ ठीक है ची ताहन रहा गया अपने चार ट्रू प्रू पल्स नॉट गिवन ठीक है ची कि अगि देख़ोन एदा अन्सर के थ्टो लागूगा हुगा हुग थ्यूश्य 37 कोशन की ओपड़ो इट वस डिफिकल्ट पर दे सेलर्स तो फाइंड बैक वांस दे वर आउट अपनू एवी मिल गया ना सेम जगा तो ही अंसर लगणगे ते एक तरह मतलब किया कोशन दा वी जदो वो एक वाद चले जांदे सी सेल करन ता ओक कार बैक बाउट मुश्किल ना लॉँदे सी मुश्किल हुंदी सी ओनानू वेज बैक फाइंड करन ले इत्व ही लग जो वान्स आउट देर स्किल्ट सी वारस वोड डिटेक्ट अबंदेंट लीट्स तु फॉलो तु लैंड तु फॉलो तु लैंड मतलब ये सारे क्लू सी बर्ड्स अं टॉर्टल्स कोकोनट्स बगयरा इनन सारे नो फॉलो करके हो लैंड ते आज आंदे सी ता उनना को ले एडवांस्ट आर्ट सीगी ठीके जी ना करके मुश्किल ता बिल्कुल भी नी सी हुंदा उनना ना करके अपना अंसर लग जुगा जी था फॉल्स थर्टी सेवन्थ अंसर इस फॉल्स थर्टी एड कोशन पड़ू हुंद रीजन वाइड लैपिटा स्टॉप्ट कैनुएंग फार्दर इस तिल अननों इदा अंसर देखांगे हुंद कितनों हुगा जी पराग्राफ चेदा अंसर है नी जी एच पराग्राफ पढ़ना स्टाट कर देखांगे हुगा अववेवर दे देट इट लैपिटा स्टॉप्ट थेंसल्स मतलब पहलाओ बहुत सारा स्प्रेड हुए फिर उननने क्विट करता सी क्यों कीता सी रीजन ने जड़े सिर्फ उनननों ही पता है और किसे नू नहीं पता अपना अंसर की लागया दरईजन वाइध लैपिटा स्टॉप्ट कर लुइंग पादर इस लंण अन्नों तुई लागया विसिर्फ उनना नो भी पता सी था अपनू अन्नों वोगी हों चीज़ आपना 38th अंसर की लग वाजी true. 38th answer is true. 39 देखो, the majority of the Lapita dwelled on Fiji. मतलब जाधा तर जड़ी Lapita ती लोग सी, ओं Fiji रहन दे सी. अगे पड़ो, देखो. Ahead lay the vast emptiness of the central pacific and perhaps they were too thinly stretched to venture further. They probably never numbered more than a few thousand. मतलब तोटल नमबर किन्न हुन्दा सी होना था? few thousand दे आसपास हुन्दा सी. And in their rapid migration eastward, they encountered hundreds of islands, more than 300 in Fiji. मतलब सिर्फ 300 दे आसपास ही Fiji देविच सी. ना जी for example, 10,000 ने टोटल देविच अना सिर्फ 300 ही है Fiji देविच ना Fiji देविच ता बहुत कट हुए majority नी ना हुए? ते अपन question क्या रहे है भी majority हुन्दे सी Fiji दे ठीकिया जी? ता अपना अंसर 39 ता की लग जुगए? इस करके false 39th answer is false अगला question देखो the navigators could take advantage of El Nino during their fourth voyages. मतलब El Nino the advantage लह सकते सी हो on वालियाँ voyages करके on वालियाँ voyages ठीकिया जी? अपनो पढ़के देख लाने है El Nino पारे सिर्फ H.E. गाल होई है जब पूरा अपना पैसेज पढ़ाँगे सिर्फ H.E. El Nino पारे गाल होई है पर देखो rather than give all the credit to human skill and daring Anderson invokes the winds of chance El Nino the same climatic disruption that affects the Pacific today may have helped scatter the first settlers to the ends of the ocean उन कई लोग सोचनगे भी helped दा मतलब एडवांटेजेस होंदे ना ता एथो ट्रूल आदेंगे पर हो help केडी चीज़ कर रहे है उना उना उन स्कैटर होंच मतलब वक्षवांख होगे सी जड़े लेपिटा सी गे वक्षवांख होंच होँच हैल्प कीती सी इस प्रेंड आदेज़ ना चीज़ एडवांटेज शे बनेंड़ आधेज डानेनों डानेह को भी by reversing the regular east to west flow of the trade winds for weeks at a time, these super El Ninos might have sped the pacific's ancient mariners on long unplanned voyages over the horizon. the valley of El Ninos that coincided with the second wave of voyages could have been keen to launching pollinations across the wide expanse of open water between eastern pollination which has had the advantage of the voyage. Once they crossed that gap, they could island hop throughout the region and from the manquests, it's mostly downwind to Hawaii, Anderson says. It took another 400 years for mariners to reach Easter Island which lies in the opposite direction normally upwind. Once again, this was during the period of frequent El Nino activity. Well on the pro about the example of El Ninos literature marked by the world's डॉट गिवन इस तरह जड़ा है अपना पैसे यह कंप्रीट हुए अपने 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 फॉल आउट फॉल को सकते हैं इस पैसे थी पर जैपां कंसेटरेशनल करांगे वह फॉल करेक्ट भी हो सकते हैं अपने अपने अट्री अपने भी होग्री आउट इस पैसे इता है आपने वह फॉल आउट आउट आप फॉल माक्स नोटे और मुश्किल लें दरेशन प्लस इंफॉमिशनल को गबलरी एंड सिनलें इंड बहुत इंपर्टें जिस पैसे ती ठीच ठीच टीच तो यह लाट and have a nice day.